Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए एक नई वैकेंसी की अपडेट। जी हाँ दोस्तों, ये वैकेंसी की अपडेट है आपकी D R D O C P T M zero nine. जी हाँ दोस्तों, ये वैकेंसी फिर से एक नई जारी हुई है। ऑलरेडी अभी इसका एग्ज़ाम जो है होने वाला है सितंबर महीने में ही, लेकिन ये नई वैकेंसी है दोस्तों। हाँ, इस बात पे आप फोकस कर लीजिएगा। आपको लग रहा होगा कि वही वैकेंसी है, जी नहीं, बिल्कुल इस वैकेंसी में आपको आईटीआई की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि पहले वाली जो वैकेंसी आई थी वो सिर्फ और सिर्फ आईटीआई वालों के लिए रिलेटेड थी। लेकिन इस वैकेंसी को आप सभी लोग भर सकते हैं जो दसवीं या बारहवीं एग्ज़ाम पास कर चुके हैं, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डीआरडीओ में आपको जॉब करने का सुनहरा मौका है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने स्मार्ट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट नौकरी चैनल पर लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे मिलती है। साथ ही दोस्तों, जब भी कोई नया फॉर्म या नया अपडेट या रिजल्ट आता है तो उसकी अपडेट जो है सरकारी नौकरी रिजल्ट पे अपडेट कर दी जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हम डेट से स्टार्ट करते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पे दिया हुआ है ऑलरेडी इक्कीस तारीख को जो है इसका एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसी सितंबर महीने की इक्कीस तारीख को आपका इसका फॉर्म जो है ऑनलाइन आप भरना शुरू कर सकते हैं। और लास्ट डेट जो दी गई वो पंद्रह अक्टूबर तक की दी गई है। फ़ीस की जो लास्ट डेट दी गई देखिए वो भी पंद्रह अक्टूबर तक है। एग्ज़ाम डेट अभी तक नोटिफाइड नहीं हुआ है। एडमिट कार्ड के बारे में भी कोई जानकारी नहीं है। बात कर लेते हैं दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, वो है एप्लीकेशन फ़ीस। तो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे आप देख सकते हैं, जनरल और ओबीसी के लिए सिर्फ सौ रुपये भरना है। अगर आप कोई कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, चाहे वो S C, S T, P H, female, तो आप सभी के लिए ज़ीरो है। जी हाँ दोस्तों, आपको कोई फ़ीस भरने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, साफ-साफ दिखा हुआ है। और पेमेंट आप कर सकते हैं online, credit card, debit card या बैंकिंग के थ्रू। अब देख सकते हैं हम टोटल पोस्ट। जी हाँ दोस्तों, जो वैकेंसी की डिटेल है ये है 224। जी हाँ दोस्तों, ये नई वैकेंसी है, 224 पोस्ट निकला है इस बार। और पोस्ट का नाम भी देख सकते हैं आप, सी पी टी एम का ही है, zero nine A N N various post, जिसमें जनरल वालों के लिए एक सौ तिरसठ पोस्ट, उनतीस पोस्ट है ओबीसी के लिए, ई डब्ल्यू एस वालों के लिए बारह पोस्ट, एस सी के लिए पाँच पोस्ट, एस टी के लिए पाँच पोस्ट और दो सौ चौबीस पोस्ट है टोटल। और इसमें एज की बात कर लें तो दोस्तों, आपको जो एज है वो आपको पंद्रह अक्टूबर को गणना की जाएगी, यानी कि पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को आपकी उम्र अठारह साल मिनिमम और मैक्सिमम जो है सत्ताईस साल होनी चाहिए। अगर आप कैटेगरी में बिलोंग करते हैं S C, S T, O B C, तो आपको जो है छूट दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, जैसा हमेशा दी जाती है गवर्नमेंट के थ्रू। अब हम बात कर लेते हैं पर पोस्ट वाइज क्या क्या वैकेंसी है, क्या क्या डिटेल है। देखिए पोस्ट वाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करें तो पहला पोस्ट है stenographer second, English typing, post code देख लीजिए जीरो थ्री जीरो वन। अब इसमें जनरल के लिए बारह पोस्ट है, ओबीसी के लिए एक पोस्ट, ईडब्ल्यूएस वाले की कोई पोस्ट नहीं, एससी के लिए भी कोई पोस्ट नहीं, एसटी के लिए भी, और टोटल तेरह पोस्ट, यानी इसमें जनरल और ओबीसी के लिए इसी पोस्ट है। और इसकी एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे आपको बारहवीं पास होना चाहिए, टेन प्लस टू इंटरमीडिएट, और डिटेक्शन आपका जो है एटी डब्ल्यू पी एम होना चाहिए, स्पीड इन टेन मिनट। जी हाँ दोस्तों, अगर हम ट्रांसक्रिप्शन की बात करें तो fifty minute English on computer. Number दो पे आ जाते हैं हम administrative assistant A English typing, post code आप देख सकते हैं यहाँ पे जीरो फोर जीरो वन, इसमें है तैंतीस पोस्ट जनरल के लिए, ओबीसी के लिए देख लीजिए यहाँ पे सात पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए सात पोस्ट है, एससी के लिए चार है, एसटी के लिए तीन है, और इस प्रकार टोटल चौवन पोस्ट है। अगर हम इसकी क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे ten plus two intermediate exam in any recognise board, और यहाँ पे आपको जो है टाइपिंग लगेगी। जी हाँ दोस्तों, थर्टी डब्ल्यू पी एम की जो है आपकी टाइपिंग लगेगी इसमें, तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों। सेम इसी में ही देख लीजिए administrative assistant A Hindi typing, वहाँ पे आपने इंग्लिश टाइपिंग देखा, यहाँ पे हिंदी, इसमें चार पोस्ट है टोटल। और यहाँ पे देख लीजिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो दी गई है वो है ten plus two intermediate exam in any recognise board, यानी आपको दसवीं और बारहवीं जो एग्जाम पास होना चाहिए, और कंप्यूटर की जो आपकी टाइपिंग है वो थर्टी डब्ल्यू पी एम है। इंग्लिश में आपको थर्टी पाई थी और हिंदी में आपको थर्टी डब्ल्यू पी एम है। तो ये हो गई आपकी टाइपिंग की। अब हम बात करते हैं store assistant A English typing में। तो यहाँ पे आपके पास है टोटल अट्ठाईस पोस्ट, जनरल के लिए देख सकते हैं इक्कीस चार जीरो जीरो वन, एस टी के लिए जीरो टू, तो ये कैटेगरी वाइज है। अब हम एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे आपको टेन प्लस टू इंटरमीडिएट होना चाहिए और कंप्यूटर की जो टाइपिंग स्पीड है वो यहाँ पे थर्टी फाइव डब्ल्यू पी एम है। Store assistant A Hindi typing देखिए यहाँ पे हिंदी इंग्लिश दोनों दिया हुआ है, सेम इसमें भी आपको है, बस यहाँ पे जो आपकी स्पीड हो जाती है वो थर्टी डब्ल्यू पी एम हो जाती है। अब आ जाते हैं हम सिक्योरिटी असिस्टेंट। जी हाँ दोस्तों, सिक्योरिटी असिस्टेंट का पोस्टल कोड है जीरो सिक्स जीरो वन। यहाँ पे आपको सत्ताईस पोस्ट जनरल के लिए है और टोटल देखिए पोस्ट जो है इसमें चालीस है। एससी के लिए यहाँ पे पाँच पोस्ट है, एसटी के लिए कुछ भी नहीं, ईडब्ल्यूएस के लिए कुछ नहीं, सत्ताईस जनरल वालों के लिए, आठ जो है ओबीसी के लिए। और इसी के अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको टेन प्लस टू है, कोई भी टाइपिंग नहीं मांगी गई है। यानी अगर आप सिक्योरिटी असिस्टेंट का फॉर्म भरते हैं तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ जो है टेन प्लस टू मांगा गया है और कोई भी क्वालिफिकेशन नहीं मांगी गई है। क्लर्क की बात करें तो क्लर्क देखिए canteen and manager grade third में पोस्ट कब जीरो सेवन जीरो वन है। यहाँ पे टोटल तीन पोस्ट है, वो भी जनरल वालों के लिए है ये पोस्ट। यहाँ पे आपको है class ten exam high school in any recognise board, computer typing यहाँ पे लगेगी आपको twenty five W P M और इंग्लिश में लगेगी थर्टी डब्ल्यू पी एम और दो साल का एक्सपीरियंस भी है दोस्तों इसमें। असिस्टेंट कुक की बात करें हलवाई, तो यहाँ पे टोटल पोस्ट है ट्वेंटी नाइन, जी हाँ, और class ten high school exam in any recognise board in India two years का एक्सपीरियंस होना चाहिए। व्हीकल ऑपरेटर में देख लीजिए तो व्हीकल ऑपरेटर में आपको पोस्टल कोड है जीरो नाइन जीरो वन। यहाँ पर आपको देखिए टोटल तेईस पोस्ट दिया हुआ है, जी हाँ ट्वेंटी थ्री पोस्ट है। और इसके लिए तो आपको पता है कि लाइसेंस तो लगेगा ही आपका। जी हाँ दोस्तों, क्लास टेन आपको स्कूल पास होना चाहिए और आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, लाइट मोटर व्हीकल या हैवी मोटर व्हीकल, यानी इनमें से दो में से कोई भी एक होगा तो भी आपका चलेगा। यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। फायर इंजन ड्राइवर ए, यहाँ पे देख लीजिए postal code one zero zero one है ये, और यहाँ पे टोटल पोस्ट छः है, छः के छः जनरल के पास है। यहाँ पर भी आपको लाइसेंस लगेगा लाइट लाइट मोटर व्हीकल और हैवी मोटर व्हीकल का, और दसवीं स्कूल का जो है आपका मार्कशीट लगेगी, यानी कि दसवीं आप पास होने चाहिए। अब आ जाते हैं आखिरी पोस्ट, वो है हमारा फायरमैन, जो है postal code G one one zero one, जिसके लिए टोटल पोस्ट है बीस। जी हाँ, और इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास होना चाहिए और कोई भी आपको जो है मार्कशीट या सर्टिफिकेट नहीं लगेगा। अब हम आपको एक चीज़ और बता दें दोस्तों, फिजिकल एलिजिबिलिटी। जी हाँ दोस्तों, ये है postal code zero double one zero one और जीरो सिक्स जीरो वन। यानी कि दोस्तों मैं आपको बता दूं तो अभी आपने फायरमैन का जो देखा, ये फायरमैन और सिक्योरिटी असिस्टेंट, जी हाँ, ये दो पोस्ट के लिए सिर्फ आपको फिजिकल जो है एलिजिबिलिटी है, बाकी किसी के लिए नहीं। तो ये दो पोस्ट के लिए देख लीजिए यहाँ पे एक बार। अब हम बात करते हैं हाइट से, तो हाइट जो है मेल और फीमेल दोनों की हम बताएंगे। हाइट जो है मेल के लिए 165 सेंटीमीटर चाहिए, फीमेल के लिए 157। मिनिमम चेस्ट जो है 81 सेंटीमीटर देख लीजिए। वेट की बात करें तो मिनिमम 50 केजी चाहिए और लेडीज़ के लिए यानी कि फीमेल के लिए 45 केजी। रनिंग की देखिए यहाँ पे 1600 मीटर इन 16 मिनट है, यहाँ 800 मीटर इन 5 मिनट है। कैरिंग वेट है देख लीजिए ओनली फॉर फायरमैन। जी हाँ दोस्तों, जब जो फायरमैन का भरेगा सिर्फ उसके लिए है तिरसठ दशमलव पाँच यानी sixty three point five K G weight उठाना है आपको, 183 मीटर जाना है वो भी 96 सेकेंड में। और यहाँ पे अगर लेडीज़ की बात करें तो यहाँ पे भी सेम वेट है, यहाँ पे लेकिन देख लीजिए 63.5 के जी वेट है, 183 मीटर है और यहाँ पे भी आपको 96 सेकेंड का जो है समय दिया जाएगा। यहाँ पे दोनों जन को सेम ही है यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे वर्टिकल रोप क्लाइंबिंग है, यहाँ पे तीन मीटर है और लेडीज़ के लिए जीरो टू पॉइंट फाइव यानी कि पॉइंट फाइव का यहाँ पे छूट मिला लेडीज़ को। अब हम करें सीटअप्स की बात तो ट्वेंटी टाइम्स है मेल के लिए और फिफ्टीन टाइम्स है फीमेल के लिए। लॉन्ग जंप की बात करें तो यहाँ पे टू पॉइंट सेवन मीटर दिया हुआ है और फीमेल के लिए टू मीटर दिया हुआ है। अब एग्जाम सेंटर की भी बात कर लेते हैं दोस्तों, क्योंकि एग्जाम सेंटर कहाँ का होने वाला है आपको देख लीजिए। आगरा से स्टार्ट करते हैं, आगरा, लखनऊ, गोरखपुर, कानपुर, प्रयागराज, वाराणसी, ये यूपी में आप पढ़ते हैं। अब दिल्ली, चंडीगढ़, भोपाल, जयपुर, पटना, रांची, Jabalpur, Mumbai, Pune, Dehradun and other various exam district in pan India, यानी कि ऑल ओवर इंडिया में आपको जो है सेंटर मिल जाएगा दोस्तों। तो सेंटर को लेकर कोई दिक्कत नहीं है। अब इस प्रकार देखिए लिंक अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है दोस्तों, वरना हम आज आपको बता भी देते कैसे जो है आपको स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भरना है। तो लिंक एक्टिवेट होगा आपका इक्कीस तारीख को, तब तक तो दोस्तों आप जो है तैयारी में लग जाइए, क्योंकि ये फॉर्म जो है निकल चुका है और इसका भी जो है आपको जल्द से जल्द हॉल टिकट जारी कर दिया जाएगा अक्टूबर के एंड ऑफ द मंथ तक। तो मिलते हैं अपने दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी, एक नई अपडेट के साथ। थैंक यू सो मच दोस्तों।